Hey guys, welcome to my channel. बहुत दिनों बाद मैं आपसे मिल रही हूँ, तो चलिए आज का रूटीन शुरू करते हैं।
इस ब्लॉग को शूट किए हुए मुझे वन वीक से ऊपर हो गया है, काफ़ी टाइम हो गया है। और ये सोसाइटी में हमारे यहाँ पे बच्चों को कलर वगैरह कुछ ऐसे कंपटीशन वगैरह था तो वो कर रहे हैं। तो सभी बच्चे हैं, बहुत अच्छा लगता है, कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ होती रहती है नीचे। और फिर कुछ अलग एक्टिविटीज़ कराई जहाँ पे मेरे बेटे ने ऐसे रैप गाया, खुद का बनाया हुआ गाना उसने गाया और सभी इंजॉय कर रहे थे। डांस, बहुत सारे ऐसे गेम हुए यहाँ पे। और काफ़ी टाइम का ये ब्लॉग शूट किया हुआ है, लेकिन मैं अपलोड नहीं कर पाई। बीच में मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी, मौसम भी चेंज है, घर में कोई कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ, पहले मेरी तबीयत ख़राब हुई, फिर हस्बैंड की, फिर बच्चे, क्योंकि आजकल वायरल भी काफ़ी ज़्यादा चल रहा है वगैरह, कोल्ड वगैरह ये सब चीज़ें। तो इस बीच में कुछ बाकी और भी ज़्यादा मैं शूट भी नहीं कर पाई और ब्लॉग भी नहीं डाल पाई। फिर ये जो है गणेश चतुर्थी का festival यहाँ पे सेलिब्रेट कर रहे हैं और प्रसाद कुछ ना कुछ लोग अपना अपना बना करके ले आते हैं, फिर सारा एक साथ रख करके भोग लगाने के बाद यहाँ पे इसे डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, मतलब कि बांट देते हैं थोड़ा थोड़ा करके सभी को। और गणेश चतुर्थी मतलब गणेश चतुर्थी सेवन की थी, लेकिन हमारी सोसाइटी में वन वीक बाद इसे सेलिब्रेट किया गया था, क्योंकि बप्पा जो आते हैं चौदह पंद्रह दिन के लिए आते हैं और नॉर्थ में होता नहीं है festival, क्योंकि हमारे यहाँ पे ऑलरेडी बप्पा रहते हैं, गणेश जी रहते हैं, पूरी साल रहते हैं।
साउथ में
और दिवाली पे हमारे यहाँ पे स्थापना होती है लक्ष्मी गणेश जी की और पूरा साल रहते हैं। दक्षिण में वो घूमने आए थे, कार्तिक जी से मिलने आए थे, तो इसलिए वहाँ पे सेलिब्रेट करते हैं। और ये मेरा दिन का लुक था जब पूजा की थी, नेक्स्ट डे पूजा थी, विसर्जन वाला दिन था,
तो मैंने साड़ी
तो आपको कैसा लुक लगा है मेरा मुझे कमेंट ज़रूर करें। और आ, मैं कुछ ऐसे खास नहीं करती हूँ इस दिन, कुछ भी, बस थोड़ी बहुत पूजा कर लेते हैं, क्योंकि हमारे उधर जो मेन पूजा होती है और चतुर्थी दूसरी आती है हमारे यहाँ पे मार्च में, हमारे यहाँ पे हैं।
बाकी जी का तब
तो सभी की अपनी अपनी धारणाएं, सबकी अपने अपने मिथ हैं, बट सोसाइटी में होता है तो सेलिब्रेट सब करते हैं, अच्छा भी लगता है, एक अलग चेंज आ जाता है और भगवान जी की आराधना लगता है, एक पॉजिटिविटी आती है।
वगैरह करना।
और दोपहर का टाइम है, काफ़ी थक गई थी क्योंकि सुबह से कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ऐसे चल रहा था। दो तीन दिन हो गए थे क्योंकि तीन दिन के लिए हमारी सोसाइटी में बप्पा को रखा था, थर्ड डे विसर्जन किया था, तो तीन चार दिन से मतलब कंटिन्यूसली ऐसे ही इधर जाना उधर जाना, कभी कुछ कभी कुछ ऐसे हो रहा था। तो सुबह ही उठ गए थे, फिर घर में भी काम था, नीचे भी था, तो इस तरीके से बट अच्छा लगता है, बहुत अच्छा लगता है, एक पॉजिटिविटी आ जाती है, एक वाइब आती है, बहुत ही मतलब एक वातावरण है ना और जब भी कुछ भक्ति वक्ति का होता है तो अलग ही मतलब कहते हैं ना, मन एक शांत हो जाता है, तो वही होता है।
अच्छा हो जाता है।
और ये शाम का टाइम है, विसर्जन के लिए लेकर के जा रहे हैं। तो हमारे यहाँ पे इको फ्रैंकली बप्पा लेकर के आए थे, इको फ्रैंकली है ये, तो इन्हें सोसाइटी में ही हमने विसर्जन कर दिया था। और आजकल मतलब पीओपी वगैरह का बहुत चल गया है और ये मतलब एक ट्रेंड बनता जा रहा है, हमारे नॉर्थ में भी बहुत ज़्यादा आ गया है। मतलब हम ले आते हैं, भगवान जी को लाते फेंक देते हैं, सलाह देते हैं, कुछ भी चीज़ है।
हैं, फिर इधर उधर
मतलब अगर हम खुद को भी सोचें कि हमें कोई अपने घर पर बुलाए और ऐसे ही हमें कहीं बिठा दे, हमें ऐसे कहीं फेंक दे, तो हमें कैसा लगेगा। तो यही थिंकिंग मुझे लगता है वो तो भगवान है, भगवान को हम लाते हैं, उनका सम्मान करते हैं और फिर उन्हें कहीं पर भी फेंक आते हैं, फिर उसके बाद उसका क्या हो रहा है से कोई मतलब नहीं होता है।
अच्छी श्रद्धा, हम ऐसे कर नहीं हो रहा है,
और मुझे मतलब बहुत सारी चीज़ें बिल्कुल भी अच्छी कल्चर में, जैसे कार्डों पे भगवान जी के फ़ोटो छाप देंगे, कार्ड पे फ़ोटो छाप देंगे, फिर उसके बाद वो डिस्ट्रीब्यूट होंगे, इधर उधर जाएंगे, उसके बाद वो डस्टबिन में चले जाएंगे।
है अपने
ये भी मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि कार्ड पे अलग अलग जगहों पे पोस्टरों पे भगवान जी का मतलब बनना, फिर वो डस्टबिन में जाना। तो मुझे लगता है इन सब चीज़ों पे रोक होनी चाहिए। और अगर ऐसा कल्चर है, बप्पा को लाते हैं फिर विसर्जन करते हैं, तो इको फ्रेंकली लेकर के आए, मिट्टी का लेकर ला दे और फिर पानी जगह जगह प्लांट्स में उसे पानी के रूप में इस्तेमाल करें, तो वो मतलब एक तरह एनर्जी, वो पॉजिटिविटी हमारे साथ रहेगी और अच्छा भी लगता है।
उन्हें हमारे
तो आपका क्या विचार है मुझसे शेयर ज़रूर करना। अगर आपको ये विचार अच्छा लगता है तो कमेंट करना, बट मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है ये सब चीज़ें। आपने देखा होगा मतलब महाराष्ट्र में और भी जगह मतलब, और दुर्गा पूजा में भी ऐसे ही होता है कि मूर्तियाँ लाई जाती हैं, बहुत अच्छे से हम सम्मान करते हैं, बहुत अच्छे से पूजा पाठ करते हैं, सब कुछ करते हैं, बट जब उन्हें विसर्जन की बारी आती है तो उस टाइम पे क्यों ध्यान नहीं रखा जाता है। तो इको फ्रेंकली एक मूर्ति लाएं, उन्हें अपने घर में ही विसर्जन करें, उन्हें अपने घर में ही रखें, अपने घर में ही उसे पानी के रूप में इस्तेमाल हम कर सकते हैं और एक एनर्जी हमारे घर में बनी रहेगी। कार्डों पे छाप देते हैं, इधर उधर पोस्टर में रहता है, तो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है ये सब चीज़ें। कार्ड पे तो बिल्कुल भी पसंद नहीं है, क्योंकि वो तब हमें शुभ लगता है, बट सोचो तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, क्योंकि भगवान जी को आप शुभ मान करके इधर उधर दे रहे हैं और ऊपर से बाद में सब उसे मतलब तहस नहस कर देते हैं, डस्टबिन में जाता है, कूड़े में जाता है। तो हम मतलब खुद ही सोच रहे हैं, हमारी फ़ोटो है अगर, हमारी फ़ोटो को कोई डस्टबिन में डाल दे तो कितना बेकार लगता है। तो भगवान तो भगवान है, भगवान सम्मान मतलब उनका तो सम्मान क्या, वो तो मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती। आप समझ सकते हैं कि मैं क्या कहना चाहती हूँ। बट सब की अपनी अपनी सोच है, सबका अपना अपना बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं हमारे कल्चर में कि लोग उसके बारे में बिल्कुल भी विचार नहीं कर रहे हैं। तो शाम का टाइम था, विसर्जन हो रहा है, सभी लोग आए थे, पूजा करते हैं, भोग लगाते हैं और डांस वांस बहुत ज़्यादा हुआ था, डांस हुआ, बहुत इंजॉय किया लोगों ने। तो अच्छा लगता है बहुत पूजा पाठ, तीन दिन पूजा पाठ डेली डेली चली थी, सुबह शाम दोपहर में बहुत एकदम से मतलब जो डेली रूटीन में एक लो एनर्जी होती है वो एकदम से हाई लेवल पे आ जाती है। तो इस तरीके से हमारी सोसाइटी में बप्पा का विसर्जन इस टाइम पे हो रहा है। आप देख सकते हैं एक बड़ा वाला टब ले लिया है, इसमें पानी भर लिया है, पहले पूजा की, सब कुछ किया। कुछ कल्चर मुझे बहुत अच्छे लगते हैं साउथ के, क्योंकि पूजा पाठ करने का एक अलग ही तरीका यहाँ के मतलब बहुत अलग होते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है और अपने आप को समर्पित कर देते हैं बिल्कुल ही भगवान जी के प्रति।
होता है, तौर तरीका लिए कोई कमी नहीं।
अपने लिए कमी कर लेंगे लेकिन लेकिन उस टाइम पे बिल्कुल भी कमी नहीं करेंगे उनके लिए, भगवान के लिए। तो ये चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है। बहुत सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे आकर के सीखी है जो बहुत ही अच्छी है, क्योंकि आ, हमारे उधर भी जैसे पूजा पाठ करते हैं तो हम सोचते हैं कि ठीक है ये आ गया कोई बात नहीं, ये है ठीक है कोई बात नहीं, बट हम मतलब खुद को सोचे अगर हमें कोई चीज़ चाहिए होती है तो हम ज़मीन आसमान एक कर देते कि नहीं हमें तो ये चाहिए, हमें तो ये चाहिए। तो भगवान जी तो कभी-कभी आते हैं, तो हम उनके लिए कैसे कमियां कर सकते हैं, उन्होंने तो हमें दिया है। और उसके बावजूद भी उसे ऐसा नहीं कि वो अपने साथ ले जाते हैं, अपने साथ ले लेंगे, वो यूज़ हमें ही करना होता है। बस ये भाव होते हैं और कहते हैं ना भगवान जो होते हैं भाव के ही भूखे होते हैं, बाकी कुछ नहीं चाहिए उन्हें। तो कोई भी festival आए अपने भाव भगवान के प्रति बहुत ही एक अच्छे से रखें, एक आदर के साथ रखें। जैसे अभी नवरात्रि आने वाली है, माता का आगमन होगा, तो वो जो भाव होते हैं उन्हें हर किसी के लिए प्रति एक आभार अपना प्रकट करें कि हाँ हम आपके लिए हैं, क्योंकि आप हमारे लिए हैं, आप हैं तो हम हैं। और कोई भी festival है, दिवाली है, दिवाली पे गणेश लक्ष्मी जी की पूजा होती है, रामचंद्र आते हैं उनकी पूजा होती है।
नवरात्रे हैं, सावन चला गया, भोलेनाथ को तो कुछ भी नहीं चाहिए होता है, कृष्ण जन्माष्टमी तो कुछ भी है तो सभी चीज़ों में एक भाव होना चाहिए कि हाँ हमसे जितना भी हो पाता है उस भाव को लेकर के अपने मन में आए और उसकी एक अलग ही आप देखेंगे मतलब आप जितना भाव देंगे भगवान उससे कहीं ज़्यादा आपको देते हैं। और ऐसा नहीं है कि धन के रूप में ही कुछ ना कुछ उनका रूप होता है कि किसी ना किसी रूप में वो आपको लौटाते ज़रूर हैं। तो ये मेरा एक्सपीरियंस है बड़ा ही, और बिल्कुल भी जब हम अपने बच्चों के लिए अपने लिए कमी नहीं कर सकते तो भगवान के लिए तो हमें बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। ट्रस्ट मी, भगवान बहुत ही दयालु होते हैं, बहुत कुछ हमें दे दे, दे देते हैं, बिना मांगे ही हमें देते हैं। और हाँ कभी कभी हमें लगता है कि नहीं सुन रहे हैं, नहीं हो रहा है, नहीं चीज़ें हो रही हैं, बट पता नहीं किस रूप में, किस चीज़ में, किस तरीके से वो हमें दे देते हैं। तो यही है बस, होप आपको कुछ समझ में आया होगा। तो ये विसर्जन हमारा हो गया है, जय बप्पा की। और फिर कुछ टाइम तक मैंने तो कुछ भी सूट ही नहीं किया था, क्योंकि घर का बिल्कुल ऐसे ही चल रहा था, कभी कोई बीमार कभी कोई बीमार, पाँच छः दिन मैं भी बीमार थी, बिल्कुल भी मन नहीं था कुछ भी करने का। फिर नेक्स्ट डे था तो यहाँ पे थोड़ा मैंने खाना पीना किया, फिर घर थोड़ा सेट किया, फ्रूट वगैरह रखे हुए थे, फिर वो सब कुछ मैनेज किया अच्छे से, बास्केट वगैरह मैंने क्लीन की पहले, फिर फ्रूट रखे। और ये छोटे छोटे काम बड़े मतलब भारी लगते हैं मुझे, जो छोटे काम होते हैं, जैसे कि सब्जियों को सेट करना, हरी सब्जियों को ठिकाने लगाना, <laughs> आप समझ सकते हैं, मतलब पहले उन्हें क्लीन करो, फिर उन्हें अच्छे से रैप करके रखो। अगर रैप नहीं करोगे तो ख़राब होने का चांस रहता है, या तो सेम सेम डे बना लो। अगर दो तीन सब्जियां आ जाएं हरी, जैसे मेथी, पालक और चुलाई वगैरह, चुलाई तो फिर भी चल जाती है, बट इनका चांस अगर अच्छे से न्यूज़पेपर में, टिश्यू पेपर में आप रैप करके नहीं रखेंगे तो ख़राब होने के चांस रहते हैं। हाँ, अगर आपने रैप कर दिया, अच्छे से रख दिया है, तो फिर काफ़ी टाइम तक ये दस दिन तक भी ख़राब नहीं होती हैं। उसके बाद थोड़ी सी डस्टिंग वगैरह की मैंने घर की, और छोटे मोटे काम बहुत ज़्यादा हो जाते हैं घर में। और अभी आपको अच्छे अच्छे ब्लॉग देखने मिलेंगे क्योंकि नवरात्रि आ रही है, तो नवरात्रि के लिए भी मैंने थोड़ी थोड़ी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दिया अभी से ही, क्योंकि श्राद्ध के जस्ट ख़त्म होने के बाद ही नवरात्रि है। तो ऐसा नहीं है कि मैं श्राद्ध में शॉपिंग नहीं करती हूँ, मैं भी श्राद्ध में शॉपिंग करती हूँ, बट हाँ यूज़ नहीं करते हैं। और नेक्स्ट डे ही नवरात्रि है तो टाइम भी नहीं मिलेगा, तो नवरात्रि की प्रिपरेशन मैंने स्टार्ट कर दी है। तो कल वाले ब्लॉग में आपको देखने मिलेगा कि क्या-क्या मैंने लिया है, क्या-क्या नहीं है, और बहुत सारी तैयारियां करनी है इस तरीके से हमें।
नवरात्रि की।
और कभी-कभी हमें बड़ा ही सस्ता सामान मिल जाता है, जैसे कि कर्टन, और मुझे बड़ी टू फिफ्टी में थ्री फिफ्टी में टू पेयर मिले हैं ये। और ये मेरे जो सेट है उसके साथ एकदम से परफेक्ट जाएंगे। दिवाली के लिए लिए हैं ये मैंने। और जो भी मुझे कुछ ऐसा रीज़नेबल प्राइस में मिलता है मैं ख़रीद के रख लेती हूँ, क्योंकि बाद में बड़ा कॉस्टली मिलता है। और बस आपको आइडिया होना चाहिए कि कहाँ पे इसे हमें यूज़ करना है। और ये देखिए, ये टू फिफ्टी का एक है, तो ये आ, हाउस होल्डर है, जैसे सामान पे ढक वक देते हैं। तो मैंने क्या सोचा कि इसका मैं सोफ़ा कवर बनाऊंगी दिवाली के लिए, इसमें कुछ मिक्स करके। तो ये टू फिफ्टी का वन है ईच है, और मैं इसे दो लेकर के आई हूँ। तो देखते हैं इसका मैं क्या बनाती हूँ। क्या बनाती तो नहीं, मैं मतलब मैंने सोच रखा है सोफ़ा कवर बनाऊंगी, लेकिन कैसा बनाना है बस वो सोचना है। तो इस तरीके से मुझे कुछ भी ऐसे सस्ता सस्ता मिलता है तो मैं ख़रीद लेती हूँ, फिर उसको यूज़ करती हूँ कि कहाँ करना है। बस आपके माइंड में होना चाहिए कि कहाँ पे किस तरीके से करना है। और दिवाली, नवरात्रि और सारे festival फटाफट से ऐसे आ रहे हैं ना, बिल्कुल भी बीच में टाइम ही नहीं है कि क्या करना है क्या नहीं करना है, और बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलेगा। तो इसलिए धीरे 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 मैं दिवाली, नवरात्रि, करवा चौथ सभी का है ना थोड़ा थोड़ा करते हुए ख़त्म करते हुए जा रही हूँ कामों को, क्योंकि एट अ टाइम बिल्कुल भी ना तो सोचने का टाइम मिलता है ना ही करने का टाइम मिलता है। festival में टाइम ऐसे चला जाता है, फिर लगता है काम करें या फिर festival को एंजॉय करें। तो बहुत ही चीप रेट में बड़ा ही सस्ते हैं और टू फिफ्टी ईच है ये। तो आपको भी कुछ इस तरीके से सस्ती सस्ती चीज़ें अगर मिल जाती हैं टाइम से तो उन्हें लेकर के रख लेना चाहिए, और फिर बस आइडिया होना चाहिए कि हमें इसे कब यूज़ करना है, तो आप भी इस तरीके से मेरी तरह कर सकते हैं। और ये देखिए, ये लिपि आर्ट मैं अभी बना रही हूँ, एक तो बन के रेडी हो गया, बस इसमें कलर मिरर वगैरह बन लगाने हैं। एक ये है और एक और भी है, उसे भी मैं रेडी कर रही हूँ। तो धीरे धीरे ये छोटे छोटे से काम मैं ख़त्म करती हुई जा रही हूँ। और ये काफ़ी टाइम से मेरा पेंडिंग था कि ये मुझे बनाना था बनाना था, लेकिन टाइम ही नहीं हो पा रहा था। लेकिन फाइनल मैंने सोच लिया है कि दिवाली से पहले इसे सब चीज़ों को मुझे ख़त्म कर देना है। तो आने वाले टाइम में बहुत अच्छे अच्छे ब्लॉग मिलने वाले हैं आपको, तो बने रहिए मेरे ब्लॉग के साथ। और आपको ब्लॉग कैसा लगा, आ, आज कुछ ऐसे खास ज़्यादा तो नहीं था, लेकिन हाँ आने वाले टाइम में बहुत अच्छे अच्छे ब्लॉग आपको देखने मिले। तो जाते जाते चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर।